हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, कैसे हो? I hope कि आप लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप लोग भी 2020 में UP से बीएड करना चाहते हैं, अगर आप लोगों को बीएड के टॉप कॉलेज के बारे में नहीं पता है तो ये वीडियो आप लोगों के लिए ही है। फ्रेंड्स, साथ ही इस वीडियो में ये भी बताऊंगा कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, कौन सा कॉलेज बेस्ट होता है, कौन सा कॉलेज बेस्ट नहीं होता है। फ्रेंड्स, अगर आपके मन में भी ये डाउट हो कि हमें कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए तो ये वीडियो को एंड तक देखते रहें, सारी डाउट्स आपकी क्लियर हो जाएगी। चलिए मैं आपको सबसे पहले टॉप कॉलेज के बारे में बताता हूँ, कौन सी यूनिवर्सिटी की बात मैं कर रहा हूँ, चलिए मैं बताता हूँ। तो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, ये कुछ इस तरह की लिस्ट आपको दिख रही होगी। तो ये गोरखपुर यूनिवर्सिटी के सारे कॉलेज हैं, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं। जैसे आप लोग गोरखपुर यूनिवर्सिटी से बीएड करना चाहते हैं तो जैसे आप लोगों को अपने ज़िले की कॉलेज की लिस्ट देखना है तो आप लोग पहले इस लिस्ट को डाउनलोड करिएगा। अगर आप लोगों को इस लिस्ट को डाउनलोड करना है तो नीचे लिंक है, आप लोग इस पीडीएफ को डाउनलोड करें। फिर आपको जैसे अपने ज़िलों के कॉलेज की संख्या देखना है तो आप लोग अपने ज़िले का नाम सर्च करिएगा। फिर आपको जो भी ज़िले का नाम आप लोग सर्च करेंगे तो आपके ज़िले में जितने भी कॉलेज होंगे आपके सामने आ जाएंगे। फिर आप लोग यहाँ पे अपने इंस्टीट्यूट का नाम देखेंगे। जैसे यहाँ पे इंस्टीट्यूट एक दिख रहा है, बाबा राघव दास पीजी कॉलेज देवरिया, और यहाँ पे इंस्टीट्यूट टाइप यानी कि एडेड यहाँ पे लिखा हुआ है, यानी कि ये गवर्नमेंट कॉलेज है। और यहाँ पे चालीस दस का मतलब क्या है कि यानी कि आर्ट आर्ट स्ट्रीम की यानी कि कला वर्ग की इसमें जो सीट की संख्या है चालीस है, और साइंस की यानी कि विज्ञान जो वर्ग होता है उसमें सीटों की संख्या इसमें दस है, टोटल पचास सीट है। और यहाँ पे सेल्फ फाइनेंस का मतलब होता है कि इसका मतलब ये होता है कि प्राइवेट कॉलेज ये है, ठीक है। तो ये हो गई कॉलेज की बात। अगर आप लोगों को गोरखपुर से कॉलेज यानी कि बीएड करना है तो आप लोग ये कॉलेज की लिस्ट देख सकते हैं अपने नज़दीक जो भी हो। अब मैं बात करता हूँ कि आपको कौन से कॉलेज में एडमिशन लेना चाहिए, कौन सा कॉलेज बेस्ट होता है, कौन सा कॉलेज बेस्ट नहीं होता। तो देखिए, मैं आप लोगों को एक ही तरह से समझा रहा हूँ, आपका चाहे जो भी ज़िला हो, चाहे वाराणसी, लखनऊ, इलाहाबाद, चाहे जहाँ से भी आप लोग हों, तो मैं आपको एक ही सलाह दे रहा हूँ। आपके नज़दीकी यानी कि आपके नज़दीकी 10 से 15 किलोमीटर की रेंज में जो भी कॉलेज हो आप लोग उसी कॉलेज में एडमिशन ले लीजिए। ये क्यों कह रहा हूँ, देखिए फ़ीस तो सब कॉलेज की सेम ही होती है, तो आपको दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फ़ीस सब में की इक्यावन हज़ार दो सौ पचास होगी, बाकी जो अलग के खर्चे लगते हैं वो सब कॉलेज के सेम ही होते हैं, ठीक है। प्रैक्टिकल जो अलग के खर्चे होते हैं वो सब कॉलेज के सेम होते हैं, तो आपको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। जो कॉलेज में सिस्टम होता है, यानी कि वो कॉलेज में जो होगा दूसरे कॉलेज में वे भी वो होता है। तो आपको ज़्यादा दूर जाने की ज़रूरत नहीं है, दूर जाने से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फीस सेम है, सबसे बड़ा तो फीस ही होता है, ठीक है। और आपको दो साल बीएड करना है और इसमें बहुत सारे सिस्टम होते हैं, जैसे प्रैक्टिकल के लिए फिर बाहर जाना पड़ता है, ठीक है, और फिर टीचिंग के लिए इसमें बाहर जाना पड़ता है। तो आप लोग अपने नज़दीक ले लीजिए, टीचिंग भी अपने बेस्ट कॉलेज में लगवा लीजिएगा जो आपके नज़दीक में हो। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग अपने जो भी नज़दीकी कॉलेज हों आप लोग उसी कॉलेज में एडमिशन ले लीजिएगा, ठीक है। तो बस यही है। Thanks for watching. और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और भी ऐसी बीएड के बारे में वीडियोज आपको समय समय पर मिलते रहेंगी। Thanks for watching.